नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है brahmastra series में। प्रीलिम्स का पेपर बिल्कुल निकट आ चुका है और घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपने बड़ी ईमानदारी से तैयारी की है, बस अब उस ईमानदारी का जो आपका फल मिलना है वो शायद हम लोग को अब उस दिन मिल जाएगा। आपने मेहनत की है, आपने टॉपिक्स निकाले, आपने उसको पढ़ा, नए टॉपिक्स मत उठाइएगा, जितना रिवीजन हो सकता है रिवीजन करिए। बस एक चीज़ मान लीजिए कि आपसे ज़रूर हो सकता है ये, इसमें कोई ऐसा बड़ा चैलेंज नहीं है, आपसे हो सकता है। You have this within you, you can do this. और इसी के साथ आगे बढ़िए, शायद जल्दी से हम लोग उस मुकाम पर पहुंच जाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस session में। वेरी गुड इवनिंग, जय हिंद। आइए जल्दी से कुछ बातें कर लें। तो लगभग आपको बता दें कि एक ऐसा platform जहां पे हम लोग कोशिश कर रहे हैं आपको बेहतरीन कंटेंट देने की, और मन में अगर ये सवाल है कि वाई अनअकैडमी, तो उसको दूर कर लीजिए। जहां पे आपको लगे कि बेहतर कंटेंट मिल रहा है, लगातार मिल रहा है, जुड़ जाइए। CMC कोड पे आप लाभ ले सकते हैं, आपको बहुत सारे लाभ मिल सकते हैं CMC कोड पे। You can try to have it. आरंभ बैच आपका चालू हो रहा है 11 मई से, तो जो ऑनलाइन पढ़ना चाह रहे हैं, आरंभ करना चाह रहे हैं अपनी तैयारी, 11 मई से आपका बैच है ऑनलाइन जो लॉन्च हो रहा है। तो रेंज ऑफ एजुकेटर्स आपको पता ही है, हमारे यहाँ बेहतरीन एजुकेटर्स हैं सब, तो आप देख सकते हैं। This is a 1 year batch course, bilingual है। आरंभ आपका बाइलिंगुअल बैच है, 2024 के लिए हो रहा है। You can try to enrol for this. तो CMC कोड याद रखिएगा, वहां आपको फायदा मिल जाएगा। जय हिंद, जय हिंद, गुड इवनिंग। और पूरा पैसा एक बार में देना भी नहीं होता, आप ईएमआई बना के दे सकते हैं, और ईएमआई का कोई प्रोसेसिंग फी नहीं है, कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं है, तो आपके लिए बहुत एक अफोर्डेबिलिटी क्राइटेरिया मिल जाती है। तो लगभग ऐसी चीज़ों को आप देख सकते हैं। If you feel like मुझे लेना है, पार्टिसिपेट करना है, तो आप कर सकते हैं। ऑफलाइन बैच हमारा चल ही रहा है। ऑफलाइन बैच के बारे में हम आपको बता दें, इसका प्राइस अब थोड़ा सा हाइक आपको लग रहा होगा, 1,30,000 अब आपको दिख रहा है, पर आप जैसे ही CMC कोड लगाएंगे इसमें आपको कोई ना कोई ऑफर जरूर मिल जाएगा। तो आप हमसे वहाँ पे भी मिल सकते हैं और कोशिश करेंगे वहाँ पे भी चीज़ों को जो हम लोग कर रहे थे यहाँ पे, उसको भी वहाँ पे बेहतरीन तरीकों से करने का। चलिए चालू करते हैं। चालू करते हुए वेरी पॉजिटिव थिंग कहा जाता है, वेरी गुड इवनिंग। कहा जाता है कि भाग्यम धैर्यवंतम उपकरोति, भाग्यम धैर्यवंतम उपकरोति, और इसका मतलब है भाग्य उन्हीं का साथ देता है जो धैर्य रखते हैं। कोशिश करिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए और भाग्य आपके साथ जरूर आने वाला है। चलिए let's start the session. Hello hello, पहला टॉपिक आज लेते हैं। ये काफी न्यूज में चल रहा था और हमें शायद कहीं ना कहीं इसमें एक सेंस हो रहा है, एक question in the prelims examination. ये क्या है? Dark sky reserve. Dark sky reserve, ऐसे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि डार्क स्काई को देखना है, वहां पे शायद ऑब्जर्व करना है, इसलिए कोई रिजर्व होगा। ऐसे भी आप इसको विजुअलाइज कर सकते हैं। Designation given to a place that has policies in place to ensure that a tract of land or a region has minimal artificial light interference. एक ऐसी जगह जहां पे पॉलिसी द्वारा बनाया गया है कि यहां पे आर्टिफिशियल लाइट बहुत कम होगी, तो रात होगी तो बस रात है, आप you be in the lights of the stars in the moon, you be there.
तो ये डार्क जो आपका लाइट और स्काई रिजर्व है, it's a designation given to a place that has policies in place to ensure कि मिनिमल आर्टिफिशियल लाइट इंटरफेरेंस हो। देखिएगा मिनिमल वर्ड है यहां पे, जीरो और मिनिमल में फर्क होता है, याद रखिएगा। वो आपको एक सिंपल सा लिख के दे देंगे जीरो, जीरो इज एब्सोल्यूट। हम लोग को एब्सोल्यूट जहां भी क्वेश्चन मिलेगा हम लोग को थोड़ा सा सतर्क होना है। जीरो इज एब्सोल्यूट, हमें क्या ध्यान देना है? मिनिमल पे, मिनिमल वर्ड हमें ढूंढना है। अच्छा, कौन देता है ये designation? The International Dark Sky Association, which is a US based non-profit that designates places as international dark sky places, parks, sanctuaries and reserves depending on the criteria they meet. तो ये जो international dark reserve, dark sky reserve के बारे में हमें बताता है, ये आपका इंटरनेशनल डार्क स्काई एसोसिएशन। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। Department of Science and Technology is going to be the for the first time setting up India's first dark sky reserve. तो कौन कर रहा है? DST, Department of Science and Technology. कहां पे? हानले लद्दाख, इन हानले लद्दाख। अब हमारे लिए आपको याद होगा, we have already done a question on this. हम लोगों ने शायद पैंगोंग सो पे एक क्वेश्चन किया है और हमने आपसे उस दिन भी पूछा था कि क्या पैंगोंग सो के साउथ में इंदस है या नॉर्थ में इंदस है। हमने आपसे ये प्रश्न पूछा था और हम आपसे जवाब अपेक्षित है, आप नीचे जवाब दीजिएगा कि पैंगोंग सो के साउथ में इंदस है या नॉर्थ में इंदस है, नीचे जवाब दीजिए, हम आगे बढ़ते हैं तब तक। There was a three-way memorandum of understanding signed among UT administration, Ladakh Autonomous Hill Development Council, Leh and the Indian Institute of Astrophysics, which uses and maintains the telescopes for launching the Dark Space Reserve. It will have activities to help in boosting local tourism, niche tourism and the economy. तो लोकल टूरिज्म और इन सब के लिए शायद हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं। We are going to have this astro tourism, local tourism, niche tourism, हम लोग कोशिश कर रहे हैं डार्क स्काई रिजर्व बनाने का। लोकेटेड अटॉप माउंट सरस्वती, अगर गलती से आ गया, वैसे बहुत फैक्चुअल नहीं पूछेंगे पर आ गया तो याद रखिए, Mount Saraswati in the Nilamkul plain in the Hanle valley of Changthang. Changthang is a sort of plateau बोल सकते हैं, उसमें आपको लगभग उस बड़े से प्लेट्यू में आपको एक हानले वैली दिख सकता है, नीलामकुल प्लेन आपको दिख सकता है, माउंट सरस्वती आपको दिख सकता है। तो वहां पे आपका ये बनाया जाएगा जो डार्क स्काई रिजर्व है विद स्पार्स ह्यूमन पॉपुलेशन, इसीलिए हमें शायद यहां पे अच्छा लगा। और यहां पे क्या है, Himalayan Chandra telescope HCT, high energy gamma ray telescope HUGGER, the major atmospheric Cherenkov experiment telescope MACE and Growth India are and Growth India prominent telescopes located at the Hanle Observatory. This is what another PT alert I am sensing. ये बहुत फैक्चुअल है पर ये पीटी अलर्ट के तौर पे आ सकता है। हैनले में आपको एक चीज तो पता चल गई है, इसके अलावा भी यहां पे ये क्वेश्चन आ सकता है, this can come, they could ask you is what, एक स्टेटमेंट दे देंगे आपको कि इसके साथ साथ यहां ये भी है, एक दो नाम दे देंगे, तो याद रखना है आपको एचसीटी, हगर, मेस, अगर वो पूछे तो याद रखिएगा कि ये भी वहां पे है। प्रोमिनेंट टेलीस्कोप्स है located at the Hanle observatory, Hanle observatory में ये भी हमारा है, याद रखिएगा। ठीक है, done. I want to show you something. इस मैप को आराम से देखिएगा। ये जो आपका जितना ब्लैक में आपको ये जो बाउंड्री दिख रही है ये चांगथांग की है। थोड़ा सा हम इसको अभी और आपको बताएंगे आगे बढ़ के। ये पैंगोंग सो है और ये है सो मोरीरी लेक, पैंगोंग सो, सो मोरीरी, बिल्कुल ये वाले भाग में है भारत के। ये आपका पैंगोंग सो है और ये है सो मोरीरी। हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और एक चीज दिखाते हैं आपको, आइए। अब आप देखिएगा जो डॉटेड वाली लाइन है ना, ये डॉटेड वाली, ये डॉटेड वाली हमें क्या दिखा रही है? This dotted line says that this is my Changthang wild life sanctuary. ये हमारा चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। देखिए आप, इसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आपका सो मोरीरी है, इसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आपका पैंगोंग सो भी है, और इसी में निकल रही है इंदस रिवर। तो Indus river lies between Tso Moriri and Pangong Tso. Tso Moriri और पैंगोंग सो के बीच से निकल रही इंदस आप देख सकते हैं। This is a direct question line, direct question line. Pangong Tso और सो मोरीरी के बीच में इंदस है, इतना याद रखिए, आधा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चांगथांग वैली, और if they ask you what is Changthang, Changthang इस पूरे एरिया कहते हैं प्लेटू टाइप एरिया जहां पे आपको वैलीज मिल जाती हैं। तो you can try to remember Hanle, Hanle अगर याद हो गया तो बहुत अच्छा है, हो ही जाएगा खैर अब तो याद आपको। तो इन दोनों के बीच से आपकी निकल रही इंदस। तो पूछेंगे क्या, बस सिंपल पूछ लेंगे चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखिए क्वेश्चन कैसे आएगा, they would ask you which of the pairs are correctly matched, लिख देंगे चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी झेलम, सुनिएगा, या कुछ और लिख देंगे Changthang valley wild life sanctuary Jhelum, नीचे मानिए लिख देंगे कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट लिख दिया और लिख दिया रामगंगा। अब जिनको पता है उनको आसान होगा, जिनको नहीं पता है उनको नहीं हो सकता। यह प्रश्न कभी नहीं सॉल्व हो सकता अगर आपको इसके बारे में आइडिया नहीं है। चांगथांग से आप कभी झेलम हो, इंदस हो, ये नहीं निकाल पाएंगे जब तक आपको आइडिया ना हो। So this is my Changthang which is very wrong match here. इसमें से कौन निकल रहा है? इंदस, और रामगंगा कॉर्बेट से निकलती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। I hope you got the answer. Clear है सबको? सबको क्लियर है everyone? Is it correct? Is it fine? Good enough? Shall we move forward? Changthang याद रखिएगा, डार्क स्काई रिजर्व आपका डीएसटी बना रही है, department of science and technology. आइए अब अभी से लेके अगले पांच दस मिनट तक हम जितना बोलने वाले हैं ये सब फैक्चुअल है और हो सकता है ये फैक्चुअल कहीं ना कहीं आ जाए, तो आपकी ये जिम्मेदारी रहेगी कि आप इसको कहीं लिख लें, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये बेहतरीन क्वेश्चन है इस बार के लिए। 2022 से लेकर 23 तक में कम से कम मिनिमम छह बार हमने इसको देखा है, छह बार मिनिमम। एग्जामिनर ने भी देखा होगा। अब वो आपसे प्रश्न पूछेगा। आइए देखते हैं क्या क्या है ये इन्वेजिव एलियन स्पीशीज या एलियन स्पीशीज। एलियन स्पीशीज मतलब एक ऐसा स्पीशीज जो अपने नेचुरल एनवायरनमेंट में नहीं है, उसके बाहर कहीं पे स्प्रेड है या किसी नेचुरल एनवायरनमेंट में स्प्रेड हो रहा है, इंट्रोड्यूस हुआ है, गलती से आ गया है, outside its natural distribution, and if the species become problematic. देखिए, हर एलियन स्पीशीज प्रॉब्लमेटिक हो जरूरी नहीं है, कुछ एलियन स्पीशीज प्रॉब्लमेटिक होते हैं, इसीलिए उनका नाम होता है invasive alien species. Are all the alien species problematic? No. Few of them that become problematic to the natural resource base there, वो आपके होते हैं इन्वेजिव। तो प्रश्न पहला वो पूछेंगे, all in all alien species are invasive? बोलेगा नहीं, गलत है। इन्वेजिव स्पीशीज तभी होगा जब वो वहां के फ्लोरा फौना को खराब करने में लगेगा, और वो कहां का खुद है, बाहर का कहीं से आया है, तभी वो एलियन है। सुनिएगा गौर से। Convention on Biological Diversity defines invasive alien species as an alien species whose introduction and spread threaten the ecosystems, habitat of species with the socio, cultural, economic, environmental and human health harm. मतलब सारा हार्म हो सकता है, इन्वायरमेंट, सोशो इकोनॉमिक, ह्यूमन, कुछ भी आप सोचिए वो हार्म कर रहा है इन्वेजिव स्पीशीज, तभी इसका नाम पड़ा है इन्वेजिव एलियन स्पीशीज। चिंता मत करिए, नाम कुछ आएंगे, चिंता मत करिएगा। Unintentionally introduced fungal pathogens continue to cause widespread declines in taxa ranging from bats and amphibians to corals and native forest. कई बार क्या होता है, फंगल पैथोजेंस जबरदस्ती फैलते चले जाते हैं जो कि इन्वेजिव एलियन हो सकते हैं। तो आपसे पूछेंगे वो कि क्या फंगल पैथोजन भी फंगस हो सकता है, इन्वेजिव हो सकता है? बोलिए हाँ हो सकता है। Intentionally introduced feedstock and biofuel crops that go on to invade carry high financial and environmental risk as realized in Africa and Asia. क्या फीडस्टॉक और बायोफ्यूल क्रॉप्स इन्वेजिव हो सकते हैं? बोलिए हो सकते हैं, चांस है, हो सकता है। अगर आपने उसको कुछ अपने इकोनॉमिक टर्म के लिए उगाया है तो हो सकता है आप कहीं बाहर से लाए हो, हो सकता है वो वहां का इन्वेजिव हो जाए। मतलब इन्वेजिव का मतलब है कि उसका जो नेचुरल फ्लोरा फौना था उसको खत्म कर देगा। तो याद रखिएगा, फंगल भी हो सकता है या फिर वो अनइंटेंशनल भी हो सकता है, इंटेंशनल भी हो सकता है। ये प्रश्न ऑलरेडी पूछा हुआ है, ऑलवेज करके वो पूछा था कि ऑलवेज इंटेंशनल है, नहीं, ये अनइंटेंशनल भी हो सकता है, इंटेंशनल भी हो सकता है।
Invasive pines transform habitats and fire regimes in the biodiverse South African fynbos and Brazilian Cerrado नहीं पूछेगा, पर ब्राजीलियन सेराडो याद रखिएगा, Cerrado region of Brazil. Invasive pines भी हो सकता है। Invasive alien species are such a problem that Aichi biodiversity target जब रखे जा रहे थे, सुनिएगा बहुत गौर से, ये इतने बड़े प्रॉब्लमेटिक हैं कि एची बायोडाइवर्सिटी टारगेट जब रखा गया था, target 9 and one clause of UN sustainable development goal 15, life on land specifically address the issue. सुनिएगा प्रश्न, invasive alien species do not find mention into the HE targets और do not find mention into your sustainable development goals. इस प्रश्न को अगर हम ना पढ़ें तो हम सॉल्व नहीं कर सकते कि इन्वेजिव एलियन स्पीशीज के लिए स्पेसिफिकली लिखा गया है goal 15 life and land specifically address the issue. सुनिएगा बहुत गौर से, ये पीटी अलर्ट है, याद रखिएगा कि साफ तरीके से स्पेसिफिकली लिखा गया है इन्वेजिव एलियन स्पीशीज को कम करने के लिए, खत्म करने के लिए साफ साफ लिखा हुआ है। यह प्रश्न आ सकता है। कॉमन फीचर्स क्या है, इस पे प्रश्न आ सकता है। ये जो इन्वेजिव एलियन स्पीशीज होते हैं इनका एबिलिटी होता है to reproduce both asexually and sexually, ये दोनों तरीके से प्रोड्यूस हो सकते हैं, रिप्रोड्यूस हो सकते हैं। Fast growth, rapid reproduction, high dispersal ability, तुरंत फैलेंगे, तुरंत फैलेंगे। Tolerance of a wide range of environmental conditions and ability to live off a wide range of food type. Food type भी इनका रेंज होगा, एनवायरमेंटल कंडीशंस में भी अच्छे खासे रह सकते हैं। तो these are some that would outnumber, वहां के नेटिव जो होंगे उनको आउटनंबर कर देंगे। तो याद रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए। What are some common features of the invasive alien species. अभी रुकिए, अभी और है, अब नाम याद रखना चालू करिएगा। इसको लिखिएगा सेना स्पेक्टेबिलिस। ये नाम पूछ सकते हैं आपसे, कॉमा कॉमा देके ये क्या है या फिर किससे रिलेट कर रहे हो, नाम पूछ सकते हैं। Lantana, wattle, eucalyptus, pine. Eucalyptus तो आपको बहुत अच्छे से पता है, पानी सोख सोख के खत्म कर दिया है भारत का। तो यूकलिप्टस, पाइन, वॉटल, लैंटाना और सेना याद रखिएगा। Lantana, senna, wattle, eucalyptus and pine, ये सब क्या है? Alien species. These are invasive species of Nilgiris या इन्वेजिव स्पीशीज जो आपको याद रखना है। और थोड़े नाम है, Ipomoea, Ipomoea mimosa, Ipomoea mimosa. I am not reading some chants from Harry Potter, but these are the names. This is Ipomoea mimosa, Parthenium, याद रखिएगा Parthenium, mimosa, you have Ipomoea, Ipomoea, mimosa, Parthenium. Lantana आपको बता दिया है। Bombax, Bombax ceiba called as semul, Bombax ceiba, लार्जेस्ट्रोएमिया स्पेसियोसा, अब इतना नहीं पूछेंगे वो, पर एक दो ऊपर के नाम याद रखिएगा, आइपोमिया, मिमोसा, पार्थेनियम, बस ये दो तीन नाम आपको याद रखना है। And cane is a commercial plant that is threatening to be an invasive plant in Kaziranga. आप सुनिएगा, हो सकता है आप जिसको बहुत अच्छा क्रॉप मानते हैं, जैसे शुगर केन है, केन है, ये हो सकता है किसी जगह के लिए इन्वेजिव हो। कोई अगर कहीं के लिए बून है तो कहीं के लिए बेन बन सकता है। So this invasive species may be doing good for some people, some place, some agro ecological zone, but to some places it could be very threatened effect there, और या इसको कहीं पे खराब कर सकता है। तो जैसे केन है वो यहां पे अच्छा लग रहा होगा आपको, साउथ में अच्छा लग रहा होगा, हो सकता है काजीरंगा में it could become a invasive plant species. ठीक है, हाँ थोड़ा मुश्किल है पर ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन होगा अगर आपके सामने आएगा तो। कुछ चीजें हम और आपको बताए जाएंगे। Delhi is implementing ecological restoration of its central ridge which involves replacing invasive विलायती कीकर। ये जूली फ्लोरा नाम याद रखिएगा, जूली फ्लोरा, सॉरी जूली फ्लोरा किक्कर, विलायती किक्कर या प्रोस्पोइस, प्रोसोपिस जूली फ्लोरा, जूली फ्लोरा याद रखिएगा। ये एक चीज है जो शायद हम लोग फिर से इसको देख सकते हैं। एक ये है और एक और है, टू इन्वेसिव स्पीशीज जो न्यूज में थी, American bullfrog and the brown tree snake. American bullfrog and the brown tree snake. आप बस नाम लिखिए, ये रटना नहीं है। ये कैसे होगा हम आपको बताएं, ये एग्जाम में सामने लिख के आएगा, आपको बस आइडेंटिफाई करना है। ये दिमाग सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाएगा। इसको बस सुन लीजिए, अमेरिकन बुलफ्रॉग आ जाए आपके सामने या आ जाए आपका ये ब्राउन ट्री स्नेक, खत्म बात। ये बोलिएगा हाँ ये इन्वेसिव स्पीशीज हैं, these are invasive species, invasive alien species, बस रटने की जरूरत ही नहीं, बस नाम पॉइंटर बनाइए और ये बस एक दो बार देखिए, तीन बार देखिए, अब एग्जाम में आएगा, leave it, this mind will recall it again, it will recall it again. आइए आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक और है, ये आपका देखेंगे रेड ईयर्ड, इसका रेड कान है, this is red eared slider, red eared slider, red eared slider. ये क्या है? Primarily aquatic and will emerge from the water for basking on rocks and logs. तो ये आपका रेड ईयर्ड स्लाइडर अगर आए तो बोलेगा इन्वेजिव है ये भी। Red eared slider native to south eastern US and Mexico, least concern इसका यूज स्टेटस, सब हमें नहीं जानना है, पर ये भी आपका इन्वेजिव स्पीशीज है, आपको याद रखना है। Red eared slider, red eared slider देख सकते हैं आप। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब चूंकि टर्टल्स के ऊपर ये बात हो रही थी, रेड ईयर स्लाइडर की बात हो रही थी, तो हम आपको एक दो पॉइंट और देना चाहते थे। वो ये है, इंडिया में keeping indigenous turtles as pets is prohibited. Wild life protection act ने मना किया है, आप इंडिजिनस टर्टल अपने पेट के तौर पे नहीं रख सकते। You can not keep turtles, you can not keep turtles as pet. परंतु the foreign breeds are not restricted and are kept as pets in many families. तो फॉरेन ब्रीड को मना नहीं करते, उनको बहुत लोग रखते हैं। They are small and easy to maintain species, जैसे आप ये रेड ईयर स्लाइडर देख रहे थे। This species breeds faster compared to other local turtle varieties. The owners release them in the wild or nearby water bodies, and once released they become a threat to the native species there. तो रेड ईयर स्लाइडर है, ये आपका थ्रेट बना हुआ है। पॉइंट क्या है कि आप पेट नहीं रख सकते एज एन इंडिजीनस टर्टल, पर बाहर से लाके टर्टल आप रख सकते हैं। ये इतना पॉइंट है जो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए एक दो नाम आपके सामने शायद और है, हम आपका थोड़ा सा कम करना चाहेंगे लोड, आप बस एक दो पॉइंट सुन लें। African apple snail, papaya mealy bug, cotton mealy bug, Amazon sailfin catfish. अगर याद हो तो बहुत बढ़िया, नहीं तो बड़ा हम लोग मुश्किल में जा चुके हैं, इतना नहीं पूछेंगे वो। Whatever we have written by this time उतने में बहुत हो जाएगा। और चूंकि हमने आपको बोला था अगले दस मिनट तक आप बस हमारे नाम सुनिएगा और उसको कहीं पॉइंटर बना लीजिएगा। African apple snail, papaya mealy bug, cotton mealy bug तो ऐसे भी याद हो जाएगा आपको, और अमेजॉन सेलफिन कैटफिश, बस इतना याद रखना है, इसके आगे कुछ नहीं है, बस खत्म करिए। आगे बढ़ते हैं, एक चीज और देखते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का अपडेट किया गया 2021 में with a new amendment that addresses the invasive alien species. मतलब इससे पहले इन्वेजिव एलियन स्पीशीज की कोई बाकी नहीं थी, कोई बात नहीं थी, समझ रहे हैं? 1972 का wild life protection act did not discuss about the invasive alien species की कैसे रेगुलेट किया जाए, पर अब 2021 में इसमें अमेंडमेंट किया गया। It has now expanded the bill's introduction of alien invasive species, अब आ चुका है। Central government has the authority to control or outlaw the import, trade, possession or spread of invasive alien species that endanger the India's wildlife or habitat. Invasive alien species refers to any animal or plant species that is not indigenous to India and whose introduction or expansion may endanger or negative. तो अब जाके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इसको डाला गया है। अब वो आपसे क्या पूछेंगे देखिएगा, देखिएगा वो कैसे पूछेंगे। Wild life protection act of 1972 originally Had had set regulations for invasive alien species. वो आपसे ऐसे पूछेंगे, समझिए आप लोग इसका क्या देंगे? हाँ वो नाम था स्पीशीज का, नाम था अजीब अजीब जो दिखा ना, वो नाम था स्पीशीज का। क्या बोलेंगे इसका answer? Wild life protection act 1972 originally had set regulations for invasive alien species. What will be your answer here? बताइए। बिल्कुल गलत ही होगा। आपको पता है ओरिजिनली नहीं था, अब आया है, अब आया है with an amendment it has come, it was not originally. ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने प्रस्तुत है एक प्रोग्राम, पर उस प्रोग्राम को लिखने से पहले हम आपको बता दें, चलिए हम आपसे जानना चाहते हैं कि आप लोगों को क्या माइक के बारे में पता है? माइक के बारे में क्या आप लोगों को पता है? एम आई के ई, क्या आप लोगों को पता है एम आई के ई के बारे में? माइक के बारे में पता है? Monitoring of illegal killing of elephants. तो माइक किससे रिलेटेड है? Monitoring of illegal killing of elephants. हो गया, ठीक है। किससे रिलेटेड है पहला प्रश्न? माइक किससे रिलेटेड है? वो माइक नहीं है, ये माइक किससे रिलेटेड है? वो आपका रिलेटेड है विद योर एलिफेंट्स। कैसे मॉनिटर किया जाए so that illegal killing of elephant should be stopped. पहला प्रश्न तो आपने सॉल्व कर लिया, ये पहला प्रश्न आप सभी ने सॉल्व कर लिया। दूसरा प्रश्न, Mike was launched as a consequence of, of, of Conference of Parties meeting, meeting of CBD, Convention on Biological Diversity. Mike was launched as a consequence of COP meeting of CBD. मतलब हमने आपसे ना ईयर पूछा ना कुछ पूछा, हमने बस आपसे वो सिंपल एक प्रश्न लिखा हुआ, देखते हैं आप इतने, आप कौन बता सकता है, आप में से इसको कौन बताएगा, देखते हैं।
हमारा पूरा भरोसा है कि आप इसको बता देंगे। स्किप करेंगे, बहुत बढ़िया, अच्छी स्ट्रेटजी है। अब जो फॉल्स बोल रहे हैं अच्छी बात है, आपको पता था, बहुत बेहतरीन चीज है। आपको हम बता दें, सिंपल सा ट्रैप था। Mike programme began in South Asia, याद रखिएगा 2003, आप 2023 में देने वाले हैं, 20 साल हो चुका है, ये प्रश्न आ रहा है इस बार। टाइगर बहुत हो चुका है, टाइगर पे I am not expecting much ना हो, इतना टाइगर हो चुका है, ये आ रहा है इस बार। 2003 में माइक प्रोग्राम चालू हो रहा है as mandated by CITES COP resolution convention on, ये क्या है, international trade in endangered species का सीओपी साइट्स, साइट सीओपी 2003 में चालू करवा रहा है माइक प्रोग्राम, कहां पे, साउथ एशिया में। क्या गोल है? To provide the information needed for elephant range states to make appropriate management and enforcement decisions as well as to build institutional capacity within range states for long term elephant population management. Entirely reliant on donations, the European Union has been the MIKE program's most significant donor funding implementation in Africa since inception in 2001, in Asia since 2017. The European Union, ये पूरा डोनेशन पे चल रहा है programme. The US Fish and Wildlife Service as well as the government, ये कोई नहीं पूछने वाला आपसे, पर कोई बात नहीं, हर ऑर्गेनाइजेशन, हर गवर्नमेंट लगभग इसको फंड कर रही है, तभी ये चल पा रहा है आपका। आइए और दिखाएं आपको। To provide information needed for elephant range states to make appropriate, ये आपको हमने बता दिया। तो क्या भारत में जैसे आपके पास बायोस्फीयर रिजर्व है, टाइगर रिजर्व है, वैसे ही आपके पास एलिफेंट रिजर्व भी है। अब हम आपसे ऐसे ही बस सवाल पूछना चाह रहे थे कि आपको क्या लगता है भारत में आपके पास कितनी माइक साइट्स होंगी? मतलब हर साइट माइक की नहीं होगी, माइक साइट नियुक्त किए जाएंगी। जैसे कि अभी भारत में अगर आप देखें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 माइक साइट्स हैं अभी आपके भारत में, जिसमें कि आप देखेंगे असम, असम, अरुणाचल, मेघालय, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, उत्तराखंड, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला, इन सब में आपके माइक साइट्स आपको दिखते हैं। फिर से देख लीजिएगा, असम, अरुणाचल, असम, मेघालय, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, उत्तराखंड, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला। तो साउथ में आपके हो गए कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला, ईस्ट में आपको वेस्ट बंगाल और उड़ीसा दिख गया, नॉर्थ ईस्ट में आपको असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय दिख गया, और नॉर्थ में आपको दिख गया उत्तराखंड, दिख गया आपको उत्तराखंड।
अब आप देखिए कि क्या आपका Jim Corbett is a mike site, भाई वहां भी हाथी पाए जाते हैं। <coughs> क्या आपको लग रहा है माइक साइट है? वो नहीं है। शिव, शिवालिक एलिफेंट रिजर्व है आपका उत्तराखंड में, जो कि माइक साइट है, वो नहीं है। ठीक है, तो दो तीन चीजें याद रखिएगा, बहुत ज्यादा हम इससे परेशान नहीं होंगे। Not all elephant reserves are going to be mike sites, there are limited 10 mike sites in the country, जो आपके सामने मौजूद है। असम, अरुणाचल, असम, मेघालय, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, उत्तराखंड, कर्नाटक, तमिलनाडु। तमिलनाडु जाएंगे तो नीलगिरी जाना जरूरी है, तमिलनाडु का हो गया। वायनाड चले जाएंगे Kerala, you will have the mike. Mysore Karnataka, Garo hills Meghalaya आपके लिए आसान है। देवमाली नहीं सुने होंगे आप लोग जल्दी, Deomali is in Arunachal Pradesh, Deomali is in Arunachal, Deomali is in Arunachal, Deomali पर्वत। चिरांग रिपु असम, चिरांग रिपु असम और दिहिंग पटकाई, पटकाई बम और पटकाई आप लोग जानते हैं, तो चिरांग रिपु या दिहिंग पटकाई पूछे तो कहां? असम। चिरांग रिपु, दिहिंग पटकाई असम। अब वो क्या करेंगे, which of the pairs are correctly match करके पूछेंगे। तो गारो बड़ा सिंपल है, आपको दिक्कत नहीं हो, गारो इज मेघालय क्योंकि गारो खासी जयंतिया। दिहिंग पटकाई देखिएगा, चिरांग रिपु देखिएगा, कहां? असम। देवमाली अरुणाचल, देवमाली अरुणाचल। दुआर्स पूछे, दुआर्स, तो दुआर्स आपको ज्योग्राफी अगर आपने पढ़ा तो दुआर्स आपने पढ़ा होगा, you have got West Bengal Dooars, तो ईस्टर्न दुआर आपका हो गया, ठीक है। मयूरभंज नाम को ऐसे भी आप जानते हैं, मयूरभंज माइनिंग एरिया भी है। मयूरभंज का है उड़ीसा। शिवालिक उत्तराखंड। मैसूर ऐसे भी आप कर्नाटक जानते हैं। नीलगिरी आप तमिलनाडु, वायनाड केरला। तो इतना बस आपको याद रखना है, दो तीन नाम जो हमने आपको बताया है। यहां का दिहिंग पटकाई, चिरांग रिपु, ये कहां है आपका? असम। अरुणाचल में देवमाली, देवमाली याद रखना है। मेघालय इजी है, दुआर आए तो वेस्ट बंगाल, मयूरभंज आए तो उड़ीसा, काम खत्म, बस इतना ही याद रखना था। दो लाइन इसके बारे में भी देखते हैं। ये ऑलरेडी आया हुआ है, 17-18 में आया हुआ है और उस साल भी हमने इसको कराया था। उस साल कराने का मकसद कुछ और था, आज कराने का मकसद कुछ और है। Kisan credit card scheme was introduced in 1998, मतलब आप 25वीं सालगिरह मना रहे हैं किसान क्रेडिट कार्ड की। कौन सी? 25वीं, ठीक है। क्या है ये? Timely credit support to the farmers, किस लिए? Cultivation, purchase of agriculture inputs and even other needs. याद रखिएगा, किसान क्रेडिट कार्ड के तहत अब आप पैसा विड्रॉ भी कर सकते हैं। हम अभी दो मिनट बता रहे हैं। Scheme was extended to cover the investment credit requirement of farmers in 2004. 18-19 the facility was extended to fisheries and animal husbandry farmers. मतलब एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर के लिए किसान क्रेडिट कार्ड बिल्कुल काम कर रहा है, हर चीज में काम कर रहा है। सुनिएगा, It comes with an ATM enabled RuPay debit card and flexible simplified procedure. तो मतलब आप पैसा निकाल सकते हैं, यस। क्या इस क्रेडिट कार्ड से पैसा निकल सकता है? Yes. Seeding is mandatory to avail interest subvention, Aadhaar seeding करनी पड़ेगी। The facility helps fisheries and animal husbandry farmers, ठीक है। Scheme aims to meet the short term credit requirement of farmers for crop cultivation, कहानी है सब। Working capital, maintenance of farm assets. अभी हो क्या रहा था कि किसान क्रेडिट कार्ड लेके जाते थे शाम में, एटीएम से पैसा निकालते थे, शाम में कहां जाएंगे आपको पता ही है। तो इसका बड़ा विरोध हुआ कि आप ऐसे कैश कैसे निकालने दे रहे हो, पर जरिया नहीं दिख रहा था। इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या किया कि इसको बोला कि ये विमेन के नाम करो, विमेन को दो एक किसान क्रेडिट कार्ड, क्योंकि देखा जा रहा था मेन, सब मेन नॉट ऑल, वो शाम में जाएं पैसा निकालें एटीएम से, पहुंच जा रहे थे कहीं पे रोज रोज शाम में। यहां लग रहा था लोगों को अरे हमारी खेती चल रही है, एग्रीकल्चर बढ़िया होगा इस बार प्रोडक्शन, पता चला यहाँ कुछ और ही खेती चल रही है। दिस वाज द प्रॉब्लम. तो इसीलिए ये काफी न्यूज में रहा है और इसके ऊपर एनालिसिस भी किया गया था कि आप विमेन के नाम कर दें इसको। पर प्रॉब्लम यह है कि you will not have the rights of the land in the name of women. तो फिर मॉर्टगेज की सब बात आती है, तो यहां पे प्रॉब्लम निकल के आ जाती है साफ साफ। खैर अब आपसे एक प्रश्न है, देखते हैं कौन सही जवाब देगा। Kisan credit card is implemented by all by all institutions listed below but but one one मान लीजिए हम लिखते हैं कमर्शियल बैंक्स, नंबर टू मान लीजिए लिखते हैं regional rural bank, number third public sector banks, D या फोर नन ऑफ द अबव। बताइए क्या आंसर होगा? आंसर समझिए, मतलब समझिए क्वेश्चन का। Kisan credit card is implemented by all institutions listed below but one, मतलब सिर्फ एक इसमें से नहीं होगा, वो कौन सा है? Commercial bank, regional rural bank, public sector bank, none of the above.
क्या होगा आंसर? क्या लगता है, बोलने की जरूरत है कुछ? कुछ बोलने की जरूरत है? बोले कुछ, चुप रहे भाई। देखिए पब्लिक सेक्टर बैंक, अरे गवर्नमेंट लेके आ रही है, बोले कि पब्लिक सेक्टर बैंक नहीं करो, ये कैसा लॉजिक होगा? सुनिए सुनिए सृष्टि जी, अगर मान लीजिए गवर्नमेंट कुछ लेके आ रही है तो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर बैंक को थोड़ी ना रोकेगी। खुद सोचिए ना भाई, पब्लिक सेक्टर बैंक को तो खुद बढ़ावा देगी ना वो, कि आप ही को मदद करनी, क्योंकि उसे पता कमर्शियल इतना नहीं करेगी। नहीं नहीं नहीं, वो करेगा। पब्लिक सेक्टर बैंक तो बाय डिफॉल्ट होगा ही होगा, पब्लिक सेक्टर बैंक तो करेगा ही ना करेगा, वो कैसे नहीं कर सकता है भाई? जिस चीज को गवर्नमेंट लेके आ रही है तो पब्लिक सेक्टर बैंक का तो दायित्व हो करने का। तो हम लोग एक्चुअली फंसते हैं यहां पे कमर्शियल बैंक्स में कि ये लोग नहीं करेंगे, पर ये करते हैं। Regional rural bank, cooperative bank तक कर रहे हैं, कोऑपरेटिव बैंक तक कर रहे हैं। And you have your small finance bank. Public sector bank तो होगा ही होगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, ये क्यों नहीं करेगा? तो इसमें से none of the above answer था हमारा, समझ गए? डन एवरीवन। ना ना सॉरी का क्या जरूरत है, आप मेहनत कर रहे हैं यही बहुत है, आप जवाब दे रहे हैं यही बहुत है, बाकी तो लोग यहाँ नाम ही पूछने आते हैं कुछ कमेंट्स में, ठीक है। तो all are included, yes all are included. तो शायद यही हमारा आज अंतिम टॉपिक भी था। तो समय लगता है, यही आप समझ रहे होंगे कि हर चीज़ में जब करते हैं तो यही समय लगता है ना कि ढूंढने की क्या क्वेश्चन बन सकता है। खैर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आपको पता होगा CMC कोड पे आप जुड़ सकते हैं, और आपको हम टेलीग्राम ग्रुप अपना दे देते हैं, जो अभी भी नहीं जुड़ा है जुड़ जाइएगा भाई। चंद्रमौली SIR, जो अभी भी नहीं जुड़ा है जुड़ सकता है, ठीक है। और CMC is my code that you can use and take any subscription. Thank you so much. And निरंतरता ही सभी है, सभी है बिल्कुल, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको सिर्फ निरंतर रहना, सफलता खुद आपके पास आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद, bye bye everyone, take care, take care, let's meet tomorrow morning, bye bye, take care.